उत्तर प्रदेश के पीली भीत जिले में लॉकडाउन का उल्हंगन कर ताजिय जुलूस निकालने का मामला सामने आया है यहां के सदर कोतवाली शेतर में जुलूस निकालने वाले तरेपन लोगों के खिलाफ पुलिस ने केस दर्श किया है इन लोगों बर सलक पर ताजिय रखकर सजावट करने के दुरान भीट जमा करने को लेकर कारवाई की गई है और साथ ही आलापसरों ने इस लापरवाही को लेकर भीट सिपाही समेथ कोतवाल को फटकार भी लगाई है बता दे कि महरम को देखते हुए योगी सरकार ने गाइडलाइन जारी कर कहा था कि ना तो सारवजनी के स्थानों पर ताजिय रखे जाएंगे और ना ही अलम का जुलूस निकाला जाएगा